हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल किड्स वर्ल्ड में। आज हम करेंगे हिंदी व्याकरण का कारक, जिसे कि इंग्लिश में कहते हैं केस। जिन शब्दों से संज्ञा या सर्वनाम का संबंध वाक्य के शेष भाग से जुड़ता है, वे कारक कहलाते हैं। हमें कारक का सबसे पहले डेफिनेशन का पता होना चाहिए। तो जिन शब्दों से संज्ञा सर्वनाम का नाम का जो है संबंध वाक्य के शेष भाग से जुड़ता है, वे कारक कहलाते हैं। जैसे माँ ने राम के लिए मिठाई भेजी, अध्यापक ने पाठ पढ़ाया। तो बच्चों यहाँ पर जो है के लिए और ने, ये क्या है, वाक्यों के साथ संज्ञा और सर्वनाम का संबंध जोड़ते हैं। तो ये शब्द हमारे क्या हुए, कारक चिन्ह हुए, या फिर इन्हें हम जो है विभक्ति या परसर्ग भी कहते हैं। ठीक है, तो यह से हाँ और भी हम उदाहरण ले सकते हैं इसके लिए। जैसे शेर हिरण पर टूट पड़ा, तो पर क्या है हमारा कारक चिन्ह हुआ। ठीक है, तो अब हम आगे इसका पढ़ेंगे कारक के भेद। हिंदी में कारक के आठ भेद माने गए हैं। कर्ता कारक, कर्म कारक, करण कारक, संप्रदान कारक, अपादान कारक, संबंध कारक, अधिकरण कारक, संबोधन कारक। कारक को कुछ चिन्ह द्वारा लिखा जाता है, जिन्हें हम परसर्ग या विभक्ति चिन्ह कहते हैं। वाक्य में इन्हीं परसर्गों का प्रयोग होता है जो संज्ञा और सर्वनाम का संबंध वाक्य से जोड़ते हैं। हिंदी में कितने भेद होते हैं कारक के प्यारे बच्चों? तो कितने होते हैं? आठ भेद होते हैं और इनके चिन्ह होते हैं साथ में। तो कर्ता विभक्ति चिन्ह होगा ने, कर्म को, करण से, के साथ, के द्वारा, संप्रदान को के लिए, अपादान से अलग होने का भाव, संबंध काके की, अधिकरण मैं पर, संबोधन हे अरे। जहाँ जैसे देखिए कर्ता ने, जहाँ पे विभक्ति चिन्ह साथ में ने आ जाएगा वाक्य में, तो हमारा कौन सा कारक होगा, कर्ता कारक। को आता है तो कर्म, से, के साथ, के द्वारा, तो वहाँ पे कौन सा कारक होगा, करण। को के लिए तो आएगा संप्रदान, से अलग हो रहा है तो अपादान, का के की तो संबंध, मैं पर आएगा तो अधिकरण, हे अरे आएगा तो कौन सा कारक होगा हमारा, संबोधन कारक होगा। देखिए पहला कर्ता कारक ने, राम ने रावण को मारा, मैंने ट्रेन पकड़ी। तो यहाँ पे प्यारे बच्चों देखो ने, देखिए राम ने, यहाँ अंडरलाइन किए हुए वर्ड्स देखिए ने, तो ये क्या है हमारे बता रहे हैं ने परसर्ग। ठीक है, तो ये हमारा संबंध बता रहे हैं। तो कौन सा ने किसमें आता है हमारा बच्चों, कर्ता कारक में आता है। विभक्ति चिन्ह ने जो है हमारा कर्ता कारक में आता है। तो जिस कारक चिन्ह से क्रिया को करने वाले का पता चले तो हम उसे कहते हैं कर्ता कारक। ठीक है, समझ आ रहा है ना आपको, कर्ता कारक में क्या आएगा, ने।
अब आता है हमारा दूसरा कर्म कारक को। अध्यापक ने बच्चों को पढ़ाया, नेवले ने सांप को मारा। अध्यापक ने बच्चों को पढ़ाया, को को किसमें आता है? हमें पता है कर्म कारक में आता है। नेवले ने सांप को मारा, को मार, को देखिए यहाँ पे क्या है हमारा, किस विभक्ति चिन्ह में है ये हमारा कौन सा कारक है? कर्म कारक। कर्म कारक में क्या आता है? को विभक्ति चिन्ह आता है। तो जिस कारक से, कारक चिन्ह से क्रिया का प्रभाव जिस पर पड़ता है उसका पता चले तो उसे हम क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? कर्म कारक कहते हैं। बोल रहा है कि जिस कारक चिन्ह से क्रिया का प्रभाव जिस पर पड़ रहा है हमें उसका जो पता चलता है तो हम उसे कहते हैं कर्म कारक। यहाँ पे क्या आ रहा है कि अध्यापक ने बच्चों को पढ़ाया, को परसर्ग वाक्य में जिस पर क्रिया हो रही है उसकी ओर संकेत कर रहा है, और जिस पर क्रिया होती है उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? कर्म कहते हैं। आगे आता है करण कारक, से के साथ के द्वारा। रवि मोहन के साथ खेल रहा है, गीता अपने भाई के साथ बाजार गई। जिस कारक से कर्ता के कार्य करने के साधन की जानकारी मिले उसे करण कारक कहते हैं। करण कारक में क्या आता है? से, के साथ या के द्वारा। ठीक है, यहाँ पे रवि मोहन के साथ खेल रहा है, के साथ खेल रहा है, यानी कि कर्ता के कार्य करने के साधन की जानकारी मिल रही है। तो ये हमारा किसमें आएगा? करण कारक में। गीता अपने भाई के साथ बाजार गई, के साथ किसमें आएगा हमारा? हमें पता है करण कारक में आएगा। करण कारक जो है उसमें क्या आती है हमारी परसर्ग या विभक्ति चिन्ह, से, के साथ या फिर के द्वारा। तो देखो बच्चों यहाँ पे क्या है कि उपरोक्त वाक्य में देखिए के साथ जो है कार्य होने के साधन की ओर संकेत कर रहा है। आगे संप्रदान कारक को के लिए देखिए यहाँ पे एग्जाम्पल, पिताजी रोहन के लिए फल लाए, लोग मरीज को लेकर अस्पताल पहुँचे। यहाँ पे के लिए या फिर को, संप्रदान को या के लिए, हमारा विभक्ति चिन्ह क्या आता है? को या के लिए संप्रदान में। तो हमारी पहचान हो गई कि ये कौन सा कारक है। जैसे पिताजी रोहन के लिए फल लाए, अगर ये वाक्य आता है तो हम इसमें पहचान करेंगे कि ये कौन सा है, तो संप्रदान कारक है ये हमारा। ठीक है, रवि किसके साथ खेल रहा है? दोस्तों के साथ खेल रहा है। लोग मरीज को लेकर अस्पताल पहुँचे हैं। तो ये क्या है? कार्य होने के साधन की ओर नहीं, संप्रदान यानी कि जिस कारक से कर्ता जिसके लिए कार्य करे उसकी ओर संकेत हो तो उसे कहते हैं संप्रदान कारक। अपादान कारक से अलग होने का भाव, पेड़ से पत्ता गिरा, वृक्ष से पत्ते गिरते हैं।
जिस कारक से अलग होने का बोध हो उसे अपादान कारक कहते हैं। देखिए बच्चों, अपादान मतलब से जुदाई का भाव, अलग होना। पेड़ से पत्ता गिरा, यानी पेड़ से जो पत्ता गिरा वो क्या है? पेड़ से पत्ता अलग हो गया है। वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, यानी पत्ते जो हैं वृक्ष से अलग हो गए हैं। जहाँ पे अलग होने का भाव हो, से आ जाए तो हमारा कौन सा कारक होता है? अपादान कारक होता है। जैसे देखिए, यात्री ट्रेन से कूद गया, तो यहाँ ट्रेन से कूद कूद गया, ट्रेन से वो अलग हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो से है वो क्या है हमारे बच्चों? अपादान कारक है। अपादान कारक में आप ध्यान रखेंगे कि जिस कारक से अलग होने का बोध होता है उसे अपादान कारक कहते हैं। अब हमारा आगे आता है बच्चों संबंध कारक। का, के, की। मेरे घर के सामने मंदिर है, यह श्याम की पेंसिल है। मेरे घर के सामने मंदिर है, ये श्याम की पेंसिल है। देखिए यहाँ पे के और की परसर्ग संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता वस्तु, स्थान या व्यक्ति के माध्यम से बतला रहे हैं। तो जिस कारक द्वारा संज्ञा सर्वनाम का संबंध किसी अन्य से जुड़ा हो तो उसे संबंध कारक कहते हैं। हमें शब्द से ही पता चल रहा है संबंध। मेरे घर के सामने मंदिर है, यह श्याम की पेंसिल है। पेंसिल तो है बट किसकी है? श्याम की है। तो ये क्या है? संबंध बता रहा है। तो जिस कारक द्वारा संज्ञा सर्वनाम का संबंध किसी अन्य से जुड़ा हो तो उसे हम कहते हैं संबंध कारक। आगे आता है अधिकरण कारक। इसमें आता है हमारा परसर्ग या विभक्ति चिन्ह में पर। जैसे जग मेज पर रखा है, कमरे में पर्दे लगे हैं, में और पर। देखिए बच्चों, यहाँ पे जो में और पर है ये परसर्ग क्रिया के आधार की ओर संकेत कर रहे हैं। तो जिस कारक से क्रिया के होने के आधार का बोध हो उसे अधिकरण कारक कहते हैं। इससे हमें क्या पता चल रहा है बच्चों कि क्रिया के होने के आधार का बोध हो रहा है, तो ये हमारा कौन कौन सा कारक हुआ? अधिकरण कारक हुआ। इसमें हम याद रखेंगे बच्चों कि कौन सा विभक्ति चिन्ह आता है? में पर। अधिकरण कारक में कौन सा विभक्ति चिन्ह आता है? में पर। जैसे जग मेज पर रखा है, अगर एग्जाम्पल आता है तो हम एकदम से समझ जाएँगे कि पर किसमें आता है? अधिकरण कारक में। संबोधन कारक, हे अरे, देखिए एग्जाम्पल, हे भगवान मुझ पर दया करो, हे भगवान मेरी रक्षा करना। इसी तरह से हम कुछ भी, जैसे सुनो भाई ये रास्ता कहाँ जाता है, सुनो भाई, तो ये ऐसे अरे भाई ये रास्ता कहाँ जाता है, तो हे अरे, जहाँ पे ये संबोधन कारक शब्द आ जाते हैं तो वहाँ हमारा क्या आता है बच्चों? संबोधन कारक आता है। देखिए यहाँ पे हे भगवान मुझ पर दया करो, हे भगवान मेरी रक्षा करना, तो ये कौन सा हुआ हमारा बच्चों? संबोधन कारक हुआ।
जिस कारक से किसी को संबोधित करने का बोध हो, उसे हम कौन सा कारक कहते हैं बच्चों? संबोधन कारक कहते हैं, ठीक है। तो जैसे अरे हे, ये परसर्ग जो है किसी को पुकारने के लिए या संबोधित करने के लिए प्रयोग होते हैं, तो ये हमारे कौन से हुए बच्चों? संबोधन कारक होते हैं। तो आपको वीडियो अच्छा लगा है तो please subscribe and press the bell icon. Thank you, thanks for watching.